हाल ही में एक बच्ची का वीडियो वायरल हुआ है। तीन साल की वो बच्ची है, उसका नाम है हया और सब तरफ उसी की चर्चा हो रही है। आ, कम ही लोगों को पता है कि वो आ, जो शारिब और तोशी जो मशहूर संगीतकार जोड़ी है और जो गायक हैं उनकी रियल भांजी है। इस वक्त मेरे साथ खुद मौजूद हैं शारिब और तोशी, उन्हीं से बात करेंगे। एक वीडियो वायरल हुआ है आपकी भांजी का, तीन साल की जो है हया। आ, बहुत चर्चा हो रही है, विराट कोहली ने उसे पोस्ट किया है, युवराज सिंह ने उसे पोस्ट किया और कई लोग इसकी चर्चा कर रहे हैं और कंडेम भी कर रहे हैं कि इस तरह से बच्ची को नहीं पढ़ाना चाहिए। तो पहली प्रतिक्रिया आप दोनों की क्या है?
सी uh, मैं इस मामले में ये कहना चाहूँगा कि वो जो वीडियो आया है वो एक माँ ने अपनी बेटी का वीडियो बनाया अपने हस्बैंड और अपने घर वालों को दिखाने के लिए कि बच्ची कितनी ज़िद्दी हो गई है। हर सब बच्चे ज़िद्दी हो जाते हैं इस उम्र में and she just three years old. तो उसकी ज़िद भी लाजिम है, हम सब ज़िद्दी थे बचपन में, ज़िद करते थे चीज़ों की। तो वो वीडियो बना के हमें भेजा गया, उसने अपने हस्बैंड को भेजा और वो वीडियो कैसे कहाँ पर किसके पास पहुँच गया और कैसे ये चीज़ बाहर आ गई, we have no clue about it. तो ये
थोड़ा बता सकते हैं कि ये वीडियो किसने बनाया था और क्या आप लोगों आप लोगों ने ही इसे पोस्ट किया था डिजिटल मीडिया में, ये कैसे बाहर आया?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है कि हम लोगों में से किसी ने, फैमिली में से किसी ने पोस्ट नहीं किया है।
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक बात और बोलना चाहता हूँ कि एक माँ जो होती है दुनिया में जितने भी लोग देखने वाले हैं, एक माँ से ज़्यादा प्यार अपने बच्चों को कोई नहीं करता, एक माँ से ज़्यादा अच्छी परवरिश अपने बच्चे की कोई नहीं करता। तो एक माँ और बेटी का वीडियो है जो कि उसने परिवार के लिए बनाया। We have a family group जहाँ पर हम सब बहन भाई एक व्हाट्सएप ग्रुप पर हैं। उस बच्ची की बुआ भी हैं, उस बच्ची के चाचा भी हैं, उसके मामा भी हम लोग हैं। तो ये वीडियो फैमिली के लिए बना था और फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप पे ये वीडियो आया। उसके बाद में हमारे ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, मेरे थ्रू, मेरे दोस्तों के थ्रू या उनकी बुआ के थ्रू या किसी के थ्रू, जैसे बहुत सारे रिलेटिव्स हैं हमारे जो सब उस बच्ची को बहुत प्यार करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है, I am not sure about it, but I can किसी रिश्तेदार के घर वो वीडियो पहुंचा है हुआ हो और किसी रिश्तेदार ने किसी को दिखाया और किसी ने किसी को दिखाया और किसी ने किसी को दिखाया टाइप्स, because
actually वो चेन है, वो चेन में अगर हम किसी एक को पकड़ने जाएंगे तो that is very difficult कि किसके पास से कहाँ से किसने सबसे पहले अपलोड किया, क्योंकि हम तो ऐसा कभी करेंगे नहीं, because that is family matter and this too personal कि मेरी बहन अगर अपनी बेटी का वीडियो मुझे भेज रही है कि देख कैसी ज़िद्दी हो रही है, मैं तीन चार दिन से इसको एक चीज़ पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ और वो उसको समझ नहीं आ रहा है।
हम्म, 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 हम्म।
So it was like that. अब वो चीज़ अलग तरह से सामने आ गई, that is we we are feeling bad about it कि वो चीज़ अलग तरह से सामने आई।
बहुत आलोचना हो रही कि एक छोटे बच्चे को इस तरह से नहीं पढ़ाना चाहिए, उस, उस, उस पर एक मानसिक असर होता है, उसके मन पर असर पड़ सकता है और इस तरह से बच्चे नहीं पढ़ते अगर जब हम उन पे दबाव डालते हैं या मारपीट उनके साथ करते हैं, तो इसलिए बहुत आलोचना हो रही है इस वीडियो की।
नहीं, बिल्कुल आ, हम भी इस चीज़ की इस चीज़ को अप्रिशिएट नहीं करते हैं। बच्ची है, छोटी बच्ची है और हम सभी ने बचपन में अपने माँ बाप से कहीं ना कहीं डांट और मार खाई है। कोई भी माँ बाप की डांट और मार के बिना बड़ा नहीं होता है। जब बच्चों को प्यार करते हैं माँ बाप, एक माँ का एक माँ का एक एक टेम्परामेंट है कि माँ पाँच दिन से अपनी बच्ची को पढ़ा रही है और स्कूल की उसकी जो होमवर्क है वो सब सिखा रही है उसको। तो कभी कभी ऐसा हो जाता है, ये बहुत ही एक नॉर्मल सी आम सी बात है। आ, मुझे तो खुद समझ में नहीं आ रहा कि ये इतना बड़ा मुद्दा कैसे बन गया, बट
और क्या होता है ना, जब इतने छोटी उम्र जब होती है, इतने छोटे बच्चे होते हैं, तो अगर वो कुछ भी गलत कर रहे हैं, सपोज स्कूल में अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे या और चीज़ों में अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे, तो ब्लेम पेरेंट्स पे जाता है, ना कि बच्चे पे।
हम्म,
तो उस चीज़ को लेके कभी कभार माँ बाप थोड़े स्ट्रिक्ट भी होते हैं, कभी कभार सख्त भी होते हैं, कभी कभार हम सबको कभी ना कभी ना कभी डांट या थप्पड़ या घर से ये सब होता ही है, इसके बिना परवरिश नहीं होती है। तो उस प्रेशर में आके कभी कभी माँ बाप ऐसा कर देते हैं कि सख्त हो जाते हैं बच्चों के साथ, जो कि वो भी थोड़ा ज़रूरी है। पर इस चीज़ को हम इस तरह से नहीं ले सकते कि you know कि छोटी बच्ची के साथ में जुल्म हो रहा है या उसके साथ में कुछ गलत आ, क्या बोलते हैं उसको, बिहेवियर किया जा रहा है।
और जैसा कि हमने क्लैरिफाई भी किया अभी अपने फेसबुक वीडियो में कि जो भी था वो एक घरेलू चीज़ है और एक आम सी छोटी सी बात है।
बट एवरी
हर घर में इस तरह के बच्चे होते हैं, ज़िद्दी बच्चे होते हैं। तो अब उस बच्ची पर इस चीज़ का काफ़ी प्रभाव पड़ रहा है, असर पड़ रहा है कि वो स्कूल जाने में प्रॉब्लम हो रही है, कभी गार्डन में माँ के साथ खेलने जाती है तो लोग उसको चेस कर रहे हैं, फ़ोटोज़ खींच रहे हैं, विच इज़ नॉट गुड. अब ये छोटी सी बच्ची है, तीन साल की मासूम बच्ची है, अब उसको I think we all should stop all this.
Unwanted attention जो मिलता है वो मिल रहा है।
Unwanted attention जो मिल रहा है वो ठीक नहीं है। छोटी मासूम बच्ची है, she is like doesn't even aware about all that कि उसके साथ क्या हो रहा है, फ़ोटोज़ क्यों खींच रहे हैं लोग। एंड हम uh, क्योंकि वो बच्ची बहुत ही लाड से पली बड़ी है, हाँ ननिहाल में पहली बच्ची है, ददिहाल में पांच भाइयों की एक बहन है, तो being a girl she always treated like a princess. तो वो उसकी थोड़ी सी एक आदत है कि वो अपने आप को ऐसा ऐसा माँ से रिक्वेस्ट करती है। अगर उसको आप अगले ही पल उस वीडियो के जब अंत में, क्योंकि we have lot of videos, अगर मैं कोई आपको ऐसा वीडियो दिखाऊं कि जहाँ वो मस्ती कर रही है या जहाँ वो माँ के साथ मजाक कर रही है या वो राष्ट्रीय गान उसकी माँ सिखा रही है उसको, जनगण मन सिखा रही है, we have lot of videos like that.
और बच्चों का ये ये बिहेवियर सब बच्चों में होता है कि एक पल रोएंगे, दूसरे पल रात को तीन बजे साढ़े तीन बजे वो अपनी माँ से जिद करती है कि मुझे स्टारबक्स जाना है। अब साढ़े तीन बजे और उसी लेवल की जिद करती है, she will cry, she will go mad, जिद करेगी, रोएगी।
हम्म
तो अब वो जिद तो पूरी नहीं की जा सकती। तो अगर बच्चा ऐसे नहीं समझता है तो थोड़ा सख्त होकर उसको बोला था कि नहीं अभी नहीं खुलेगा, खुला है स्टारबक्स, अभी सो जाओ, सुबह स्कूल जाना है।
हम्म
अब वो चीज़ अगर वो अपने भाइयों से या अपने हस्बैंड से शेयर करती है, and it's a very I I don't know कि कैसे डिस्क्राइब करूं, पर, पर अजीब सा इंसिडेंट है कि उसने हमसे शेयर किया क्योंकि हम उसके भाई हैं और अपने हस्बैंड से शेयर किया, वो चीज़ बाहर चली गई, वो चेन बना किसी के थ्रू, किसी के थ्रू, तो इसलिए ये इतना बड़ा मुद्दा बन गया। अदरवाइज माँ बाप बच्चों को प्यार भी करते हैं, डांटते भी हैं, लाड सब कुछ होता है।
शारिब, हमने देखा कि आपने इंस्टाग्राम पे बहुत सारे वीडियो, अ, पोस्ट किए हैं हया के, काफ़ी मस्ती कर रहे हैं आप लोग, काफ़ी नॉर्मल नज़र आ रही है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैं जानना चाहूँगा इस वक्त,
वो नॉर्मल ही है मेरे भाई, she is a over pampered kid I must say.
तो मैं जानना चाहूँगा कि जब ये वीडियो बाहर आया तो हया की मॉम को जब पता चला कि जब आलोचना हो रही है हर तरफ, टीवी पर आ रहा है, डिजिटल मीडिया पे ये शेयर हो रहा है, वायरल हो गया है वीडियो, अब उनके, उन पर क्या मानसिक असर पड़ा है, उ-, उ-, उनको एक अलग नज़र से देखा जा रहा होगा, एक माँ को कोस रहे हैं सब लोग,
Hmm, hmm, hmm.
नहीं, she is very sad, वो बहुत दुखी है बेचारी, वो इतनी परेशान है कि
तो क्या कहना चाहेंगे?
Obviously हाँ,
वो परेशान है, वो रो भी रही है, ब- ब- हम उसको समझा रहे हैं कि ऐसा कुछ बड़ी बात नहीं है, ठीक है। एक बच्चे पर मुझे अ, आप इस बात का जवाब दीजिए, मैं आपसे सवाल करता हूँ कि दुनिया में एक बच्चे पर सबसे ज़्यादा हक उसके माँ बाप का होता है। माँ बाप के बाद ही दुनिया में कोई चीज़ है। इनफैक्ट हम भी उसके माँ बाप के बाद ही आते हैं, उसके चाचा उसके माँ बाप के बाद आते हैं। तो माँ बाप जिस बच्ची को इतना ओवर पैम्पर्ड रखते हैं, इतनी उसकी, अभी कल की बात है, मैं, she was crying last night, my my sister called me and she was crying कि उसे खाना नहीं खाना है, एंड she was sleeping ऐसे ही बिना खाए, जो उसका लंच, जो उसका डिनर टाइम टाइम था।
हम्म,
अब वो खाना खाने के लिए वो जिद कर रही है कि माँ मैं खाना नहीं खाऊंगा, मेरे गले में दर्द हो रहा है।
हम्म,
तो फिर उसको खाना भी ना खिलाएं। तो थोड़ा स्ट्रिक्ट होना पड़ता है, माँ को थोड़ा डांटना पड़ता है, नहीं बेटा आप खाना खाओ,
एग्जैक्टली।
हम्म।
खाना नहीं खाओगे तो आप स्ट्रांग कैसे बनोगे। वो बच्ची है छोटी, तो वो कहती है कि मुझे मुझे शारिब मामा जैसा स्ट्रांग बनना है, मुझे तोशी मामा जैसा बॉडी बनाना है। तो वो बोलते, उसकी माँ समझाती है कि अगर आप ऐसे ऐसे खाना नहीं खाओगे तो फिर आप तलोंग नहीं बन पाओगे, तलोंग बोलती है वो।
वो सब बच्चों की वही कहानी होती है कि उनको कुछ ना कुछ स्टोरी में ऑक्यूपाइड करके उनका माइंड डाइवर्ट करके उन्हें अपनी बात मनवाना।
तो इस वक्त, अ, हया की जो मॉम है वो काफ़ी डिप्रेस, अ, स्टेट में होंगी।
वो माँ का बिल्कुल she, she, she is really upset about, uh, जो भी ये भी ये जो, uh, हुआ है और ये चीज़, uh, को हम
She is not depressed, she is upset, थोड़ी दुखी है क्योंकि हर माँ दुखी होगी, क्योंकि उसकी माँ उसकी माँ के लिए उसकी वैल्यू शब्दों में बताना तो नामुमकिन है। हर हर माँ बाप के लिए। In fact I become a father, दो महीने पहले मुझे बेटा पैदा हुआ, तो मैं जब बाप बना तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि माँ बाप की फीलिंग क्या होती है।
हम्म,
तो मैं अपने बच्चे से कितना प्यार करता हूँ ये मेरे पास शब्द नहीं होते बताने के लिए।
एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा कि, uh, it's very tough to जज अ मदर कि एक मिनट के जो वीडियो जो बाहर आया है उस वीडियो को देखते हुए एक माँ का प्यार जज करना I think वो, uh, सही बात नहीं है।
हम्म,
तीन साल की बच्ची है वो, तीन साल बिना प्यार के बिना लाड के तो बच्चा पलता नहीं है बिना मोहब्बत के।
हम्म।
तो एक माँ ऑब्वियसली दुनिया में हर, हर किसी शख्स से ज़्यादा, इनफैक्ट हम मामा हैं, हमसे ज़्यादा, मेरी माँ से ज़्यादा प्यार उसकी माँ उसको करती है। सो
बस जाते जाते आखिरी सवाल कि अब, अ, विराट कोहली ने इसे शेयर किया, युवराज सिंह ने शेयर किया, शिखर धवन ने, कई बड़े सेलिब्रिटीज़ ने शेयर किया, बॉलीवुड और टेलीविजन इंडस्ट्री में भी इसकी चर्चा हो रही है, सेलिब्रिटीज़ इसे कंडेम कर रहे हैं, उन सब लोगों को आप क्या संदेश, अ, देना चाहेंगे जाते जाते?
संदेश हमारा यही है कि
फर्स्टली मैं ये चीज़ को थोड़ा क्लैरिफाई कर, करना चाहूँगा कि कंडेम करने जैसा कुछ नहीं है।
It's just that कि एक माँ अपनी बच्ची के प्रति थोड़ा सा सख्ती बरत रही है कि, कि वो बच्ची ज़िद ना करे और स्कूल में उसकी परफॉर्मेंस अच्छी हो। तो ये कोई हादसा नहीं है कि जिसको हम कंडेम करें या कोई दुखद घटना नहीं है। I am sorry
आप क्या कहेंगे?
मेरा संदेश यही है कि जो, जो भी हुआ हम सब ने देखा, हम सबने उसको समझा।
तोशी?
मैं ये नहीं कहूँगा कि किसी ने गलत समझा या सही समझा। I am not putting finger on anyone. जो भी हुआ अब उसे यहीं तक रहने दिया जाए, क्योंकि छोटी सी बच्ची है, स्कूल जाती है, आ, खेलती है, खेल में मशगूल रहती है, तो बस उस बच्ची को और उसकी माँ को आ, इस टॉपिक को, इस मुद्दे को यहीं ख़त्म कर देना चाहिए। Because एक मासूम बच्चा है, हम उसकी मासूमियत को नहीं, आ, उसकी मासूमियत से खिलवाड़ नहीं कर सकते हम कि लोग आ रहे हैं, फ़ोटोज़ खींच रहे हैं, सेल्फी ले रहे हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरी, जितने लोग हमें देख रहे हैं, एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस मुद्दे को यहीं प्लीज़ स्टॉप कर दें। ये एक आ, हर आम घर की बात है, सब जगह ऐसा होता है। हम सब ने अपने अपने घरों में अपने माँ बाप से सीखा है। आज हम सीखे हैं अपने माँ बाप से, हमारे माँ बाप ने हमें अच्छी तालीम दी है, तरबियत दी है, तभी हम शारिब तोशी के रूप में आपके सामने हैं। आप एक A B P news के रिपोर्टर के रूप में सामने हैं। अगर आपको अच्छी तालीम तरबियत नहीं होती।
अगर आप पढ़ते, कभी आप, आपके साथ भी हुआ होगा कि नहीं, नहीं पढ़ रहे तो माँ ने डांटा होगा, पर वो फ़र्क सिर्फ इतना है कि वो वीडियो बन के किसी के पास पहुंचा नहीं।
चलिए, abp news से आप दोनों ने बहुत खुलकर बातचीत की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you very much,
Thank you very much, thank you all the viewers.
तो ये थे हमारे साथ हया के दोनों मामा तोशी और शारिब, जिन्होंने बताया कि बच्चे के साथ अगर थोड़ी सी सख्ती की जाए, जो बच्चा थोड़ा ज़िद्दी होता है उसके साथ थोड़ी सख्ती की जाए तो उसमें कुछ भी बुरा नहीं है।
thank you.
कैमरामैन अजय के साथ रवि जैन, abp news Mumbai.
ये है abp news, आपको रखे आगे।